Hello Friends, तो आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट बेसन के छोले। बेसन के सब्जी तो आपने बहुत बार खाए होंगे, लेकिन इस तरह से आप एक बार बेसन के छोले की सब्जी बनाकर खा लेंगे ना, तो मैं गारंटी के साथ कहती हूँ आप इसे एक बार नहीं बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए इसको हम बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस स्वादिष्ट Recipe को बनाने के लिए यहाँ पर हम एक बड़ा सा बाउल ले लिए हैं और इसमें हम डाल लेंगे एक चम्मच सरसों के तेल। आप सरसों के तेल के जगह पर जो तेल आप खाते हैं वो ले सकते हैं। और साथ में ही हम इसमें डाल लिए हैं एक चुटकी हींग और एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल लिए हैं और स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक ऐड कर देंगे। और अब इसमें हम एक चम्मच पानी डाल देंगे और अब हम इन सभी चीज़ों को इस तरह से चम्मच से अच्छे से फेंट लेंगे। तो इस तरह से इसे फेंटने से हमारा जो बेसन की सब्जी है वो बहुत ही सॉफ्ट बनेगा, मुंह में जाते ही वो घुल जाएगा। तो ये देखिए इस तरह थोड़ा देर फेंटने के बाद इसका टेक्सचर बिल्कुल चेंज हो गया है और इसका कलर भी चेंज हो जाता है। तो इसी स्टेज पे इसमें हम डाल देंगे एक कप बेसन। और बेसन डालने के बाद इसको हम हाथों से मसलते हुए थोड़ी देर अच्छे से मिलाएंगे। थोड़ी देर मिलाने के बाद आप देखेंगे इसका कलर और टेक्सचर चेंज हो जाता है। तो इसके बाद इसको हम मुट्ठी में लेकर इस तरह से मुट्ठी बांधेंगे। मुट्ठी बंध रहा है, इसका मतलब इसमें अच्छे से मोयन हो चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे पानी। पानी एक बार में इसमें नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और मिलाते हुए इसका हम डो लगाकर तैयार कर लेंगे। जैसे रोटी के लिए डो बनाते हैं ना, उसी तरह से इसका डो हम बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो अब हम इसमें से एक नींबू के साइज़ के जितना बड़ा लोई तोड़ लेंगे और इसको हथेली पर रखकर इस तरह से घुमाते हुए इसको हम रोल कर लेंगे और इस तरह से इसको हम स्टिक के शेप दे देंगे और इसी तरह से हम बाकी सब पहले बनाकर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये Recipe जो है बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही स्वादिष्ट है। आप एक बार इसे बनाकर देखिएगा, बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए इसी तरह से सभी को हम बना लिए हैं। तो अब हम इसमें से एक स्टिक लेंगे और इसमें से थोड़ा सा हम मिश्रण यानी कि थोड़ा सा डो तोड़ेंगे और उंगली पर इस तरह से घुमाते हुए इसको हम छोले के शेप दे देंगे। ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है, इसी तरह से छोटे-छोटे बनाकर तैयार कर लेना है। और दूसरा तरीका ये है, थोड़ा सा डो हथेली पर रखकर और इस तरह से घुमाते हुए इसको आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। ये देखिए सभी को हम बना लिए हैं और बहुत ही प्यारा सा इसका शेप आया है। तो चलिए इसको लेकर हम चलते हैं गैस के तरफ। तो यहाँ गैस पर हम एक कढ़ाई में दो गिलास पानी गर्म होने के लिए पहले से रख दिए थे। पानी अच्छे से गर्म हो गया है, पानी में उबाल आने लगा है। तो इस बेसन के गोली को हम इस पानी में डाल देंगे और गैस के फ्लेम यहाँ पर हम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर इसको छः से सात मिनट इसी तरह से पकने देंगे। एक बार उबाल आने के बाद इसको हम एक बार इस तरह से चला लेंगे।
और इसके बाद इसी तरह से इसको हम सात मिनट तक पका लिए हैं। सात मिनट पकने के बाद आप देख सकते हैं ये इसके ऊपर छोटा छोटा सा स्पॉट आ गया है। तो आपको ये ठंडा होने के बाद स्पॉट क्लियर दिखेगा या पास से देखिएगा तो क्लियर दिखेगा। तो इस तरह से जब स्पॉट इसके ऊपर आ जाएगा, इसका मतलब ये अच्छे से पक चुका है। तो सबको हम एक प्लेट में निकाल लिए हैं और इसको हम ठंडा होने के लिए साइड में रख दिए हैं। और इधर हम गैस पर रख लिए हैं एक कढ़ाई और इसमें हम डाल लिए हैं दो चम्मच तेल। और गैस के फ्लेम यहाँ पर हम मीडियम रखे हैं और तेल को गर्म होते ही यहाँ पर हम ले लिए हैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर, दो मीडियम साइज़ के प्याज, पाँच से छः लहसुन के कली और दो हरा मिर्च। तो इन सभी चीज़ों को हम रफली कट कर लिए हैं और अब हम इसको इस कढ़ाई में यानी कि इस तेल में डाल लेंगे। और इसे डालने के बाद अब हम इसे चलाते हुए थोड़ी देर पकाएँगे, यानी कि इसके ऊपर हल्का ब्राउन कलर के स्पॉट आने तक पकाएँगे। गैस के फ्लेम यहाँ पर मीडियम रखेंगे और एक से दो मिनट के बाद आप देखेंगे इसके ऊपर ब्राउन कलर के स्पॉट आने लगा है, यानी कि ये पक गया है। तो अब इसको हम निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे और इसको अब हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। और यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ, तो ये देखिए बेसन के जो हम छोले बनाए थे उसके ऊपर स्पॉट बिल्कुल क्लियर दिख रहा है ठंडा होने के बाद। इसका मतलब ये हमारा बेसन के छोले अच्छे से पका हुआ है। तो इसको हम साइड में रख देते हैं और यहाँ पर एक मिक्सर जार ले लेंगे और इसमें अभी हम जो लहसुन प्याज टमाटर फ्राई किए थे उसको हम इस जार में डाल लेंगे। ये ठंडा हो गया था तो जार के ढक्कन बंद करके बिना पानी डाले इसे हम पीस लेंगे, यानी कि इसका पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए इसको हम पीस लिए हैं, बिल्कुल फाइन सा इसका पेस्ट बन गया है। तो इसको हम एक बाउल में निकाल देंगे और अब इसको हम साइड में रख देते हैं, एक छोटा सा तैयारी और कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक बाउल लेंगे, इसमें डाल लेंगे एक चम्मच दही, साथ में ही डाल लेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच इसमें हम डाल लिए हैं गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर यानी कि ब्लैक पेपर। और अब हम इसमें एक चम्मच पानी डाल लेंगे और अब हम इसको अच्छे से इस तरह से फेंट लेंगे, यानी कि इसको अच्छे से मिला लेंगे। और ये देखिए मसाला हमारा बनकर तैयार हो गया है, तो इसको हम साइड में रख देते हैं। और यहाँ हम आ गए हैं गैस की तरफ। तो गैस पर जो हम कढ़ाई पहले रखे थे, जिस कढ़ाई में हम प्याज और टमाटर फ्राई किए थे, वो जो तेल बचा था उसी में हम एक चम्मच तेल और डाल लिए हैं। गैस के फ्लेम यहाँ पर मीडियम रखे हैं और तेल को गर्म होते ही इसमें हम एक छोटा चम्मच डाल लिए हैं साबुत जीरा। और जीरा को क्रैक होते ही इसमें हम डाल लिए हैं टमाटर, प्याज, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट जो अभी हम बनाए थे। और इसे डालने के बाद इसको हम इसी तरह से चलाते हुए एक मिनट तक पकाएंगे। इसे हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि पहले से हम टमाटर प्याज को फ्राई किए हुए थे। तो एक मिनट पकाने के बाद अब इसमें हम डाल लेंगे मसाला, जो मसाला हम दही के साथ मिक्स करके बनाए थे।
उस मसाले को इसमें हम ऐड कर दिए हैं और इस कटोरा में जो मसाला लगा है इसमें हम एक चम्मच पानी डालकर इस कटोरे में के मसाला हम धुल कर इसमें डाल देंगे। और अब हम इसको एक बार अच्छे से चला लेंगे और चलाने के बाद अब हम गैस के फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पर ढककर इसको हम दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट पकाने के बाद इसका हम ढक्कन हटा लेंगे और ढक्कन हटाने के बाद गैस के फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे। तो इसे पकाते हुए हमें एक से डेढ़ मिनट हो गया है और मसाला तेल छोड़ दिया है। तो इसी स्टेज पर इसमें हम डाल देंगे दो कप पानी। यहाँ पर पानी आप थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने ग्रेवी के अकॉर्डिंग। तो ये देखिए पानी डालने के बाद इसको हम एक बार इस तरह से अच्छे से चला लिए हैं और अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने के बाद इसको एक बार और चला लेना है और गैस के फ्लेम यहाँ पर हम मीडियम ही रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसमें हम एक उबाल आने का वेट करेंगे। तो जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाएगा तो यहाँ पर जो हम बेसन के छोले बनाए थे उसे हम इस ग्रेवी में डाल देंगे और डालने के बाद इसको हम एक बार इस तरह से चला लेंगे और अब हम इसको ढक देंगे और ढक कर मीडियम फ्लेम पर चार मिनट तक पकने देंगे। तो ये देखिए इसे पकाते हुए चार मिनट हो गया है तो इसका ढक्कन हम हटा लिए हैं और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। धनिया पत्ता डालने के बाद इसको हम एक बार चला लेंगे और आपको उठाकर दिखाती हुई ये देखिए इसका ग्रेवी गाढ़ा हो गया है। तो अब इससे ज़्यादा इसको हम नहीं पकाएंगे क्योंकि बेसन की सब्जी है, ठंडा होने के बाद ये और ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो गैस के फ्लेम बंद करके इसे नीचे उतार कर हम एक प्लेट में सर्व कर लिए हैं। तो ये लीजिए हमारा बहुत ही स्वादिष्ट बेसन के छोले बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।